आज सबसे पहले बात अयोध्या के फैसले से पहले उस High Alert की जिसे लेकर सामने आई है देश की सबसे बड़ी खुफिया आईबी। और अयोध्या के साथ ही पूरे ही प्रदेश के और इसके अलावा प्रदेश के तमाम दूसरे शहरों के इंतजाम ना केवल पुख्ता किए जा रहे हैं बल्कि पैनी निगाहें रखी जा रही हैं, जिनके जरिए किसी भी नापाक हरकत पर निगाहें रखी जाएं।
अयोध्या पर फैसले से चंद दिन पहले सक्रिय हुई देश की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी। अयोध्या के अलावा काशी और मथुरा को लेकर बन रहा सिक्योरिटी का बिग प्लान। अयोध्या पर सुप्रीम कोर्ट के फैसला सुनाने में अब कुल मिलाकर एक हफ्ते की मियाद है। ऐसे में अयोध्या के साथ साथ देश के दूसरे शहरों और यूपी के अहम शहरों में अमन और मिजाज कायम रहे, इसके लिए खुफिया एजेंसी सक्रिय हो गई हैं। इस कड़ी सुरक्षा इंतजामों को पुख्ता करने की गरज से कई कवायद की जा रही है। इस कवायद में जुटी है देश की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी, जो अब उत्तर प्रदेश के संवेदनशील शहरों का जायजा लेने की तैयारी कर रही है और यहाँ के सुरक्षा इंतजामों की हकीकत को परखने की तैयारी में है। इसके लिए वो उत्तर प्रदेश पुलिस के आला अधिकारियों के साथ एक बैठक भी करेगी ताकि इंतजामों के बाबत पुख्ता प्लान की जानकारी ली जा सके। आईबी के कई अधिकारियों ने खुद ही अयोध्या में डेरा डाला हुआ है। खास तौर पर टीम बनाकर अयोध्या की ग्राउंड रिपोर्ट तैयार की जा रही है। इसी ग्राउंड रिपोर्ट के आधार पर प्रदेश के पुलिस अधिकारियों से चर्चा की जानी है। सिर्फ इतना ही नहीं, लखनऊ में हुए हिंदू समाज पार्टी के नेता कमलेश तिवारी हत्याकांड के बाद आईबी की नजर कट्टरवादी संगठनों पर भी है, फिर चाहे वो किसी धर्म या मजहब से ताल्लुक रखते हैं। इन संगठनों के साथ साथ तमाम कट्टरवादी नेताओं पर आईबी ने अपनी निगाह गड़ा रखी है। हर हरकत रडार पर है।
देश के सबसे बड़े मुकदमे का फैसला आने जा रहा है। सर्वोच्च न्यायालय अयोध्या प्रकरण में फैसला सुनाने जा रहा है। लिहाजा सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम शुरू कर दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस ने जहां अयोध्या में चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था के लिए फोर्स का डिप्लॉयमेंट शुरू किया है, वहीं खुफिया एजेंसियों ने भी न सिर्फ अयोध्या बल्कि वाराणसी और मथुरा में भी अपना डेरा जमा दिया है। ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट तैयार की जा रही है। माना जा रहा है कि अगले हफ्ते खुफिया एजेंसियां उत्तर प्रदेश पुलिस के मुखिया एडीजी लॉ एंड ऑर्डर और यूपीएसटीएफ और एटीएस के अफसरों के साथ बैठक करेंगे और तैयार करेंगे कि अयोध्या में फैसला आने के बाद किस तरीके से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाएं, किन लोगों पर विशेष नजर रखी जाए। वहीं दूसरी तरफ अयोध्या जिला प्रशासन ने उन श्रद्धालुओं के प्रसाद लाए जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यानी कि अब अगर आप रामलला के दर्शन करने जा रहे हैं तो प्रसाद ले जाने पर पूरी तरीके से मनाही हो गई है। यानी कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम शुरू कर दिए गए हैं। चरणवार फोर्स का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है और सुरक्षा एजेंसियां अलग तमाम लोगों पर नजर गड़ाए हुए हैं।
आईबी के रडार पर मथुरा और काशी में चलने वाले इस तरह के संगठन सबसे ज्यादा हैं। आईबी का इस काम में हाथ बटाएगी राज्य की खुफिया एजेंसी और एसटीएफ के साथ साथ एटीएस जैसी टीमें, जिनके अधिकारियों के साथ आईबी लगातार फीडबैक के आधार पर बैठक करेगी।
अयोध्या प्रकरण में फैसले का काउंटडाउन शुरू हो गया है। लिहाजा अयोध्या, वाराणसी और काशी में संवेदनशीलता बढ़ी हुई है। अयोध्या में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम की भी तैयारी शुरू की जा रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए एडीजी जोन लखनऊ एसएन साबत साहब हैं, उनसे जानेंगे। सर, अब अयोध्या पर फोकस होगा, न सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि देश की निगाहें अयोध्या की सुरक्षा पर हैं। कैसे तैयारी चल रही है?
अयोध्या में आने वाले समय में शांति व्यवस्था के लिए हमारी पूरी तैयारी की गई है। आप जानते हैं कि अभी हाल में हमारे दीपोत्सव बहुत अच्छे ढंग से भी वहाँ संपन्न हुआ है, जो सुरक्षा के दृष्टिकोण से हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज भी था। उत्तर प्रदेश पुलिस और साथ में हमारे कुछ पैरामिलिट्री फोर्स सब मिलकर बहुत ही अच्छे ढंग से इसको संपन्न कराए। अभी शीघ्र ही हमें पंचकोशी परिक्रमा मेला शुरू हो रहा है, 14 कोशी परिक्रमा मेला शुरू हो रहा है, जिसके लिए वैसे भी सामान्यतः अयोध्या में काफ़ी भीड़ भाड़ होती है, लोग परिक्रमा करने के लिए आते हैं और ये एक परंपरा काफ़ी सदियों से चल रहा है। वो भी समय वही है। और जैसे सभी लोग जानते हैं कि हमारे माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जजमेंट भी एक्सपेक्टेड है, तो उस परिप्रेक्ष्य हमने विशेष अपग्रेड कर दिया है। हमारे रेड जोन, येलो जोन और ग्रीन जोन और जो बाहरी क्षेत्र जितना है, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट जितना है, उसको हम लोगों ने एक्टिवेट कर लिया है कि हमारे वहाँ पे कहाँ कहाँ पे बैरियर्स लगेंगे और कहाँ कहाँ पे ट्रैफिक का किस प्रकार व्यवस्था, डाइवर्सन्स आदि अगर आवश्यक हो तो कैसे किया जाएगा। चेकिंग वगैरह रेगुलर शुरू कर दिया गया है, कुछ आकस्मिक चेकिंग लगातार जारी रहेगा। और उसके साथ साथ हमारा जो पुलिस फोर्स का जो डिप्लॉयमेंट उसको फाइनल करके उसका आधे से अधिक डिप्लॉयमेंट अभी किया जा चुका है, क्योंकि हम लोगों ने इसको फेज वाइज चरणवार डिप्लॉयमेंट किया है। 15 अक्टूबर से बल्कि हम लोगों ने इसको शुरू कर दिया था, अभी उसका हम लोगों ने अपग्रेड भी कर दिया है। 1 नवंबर तक हम लोग एक विशेष स्थिति में आ जाएंगे, फिर आगे जैसी आवश्यकता है उस हिसाब से हमारे फोर्स का और डिप्लॉयमेंट होगा। और समय समय पर हम लोग जाके उसको स्वयं भी इसको देखते हैं, वेरीफाई करते हैं। वहाँ पे एसएसपी अयोध्या और आईजी अयोध्या ये लोग सभी बैठ के, डीएम एवं हमारे जो कमिश्नर साहब, सब लोग बैठकर इसको हम लोग विशेष व्यवस्था।
सर,
सिर्फ अयोध्या ही नहीं बल्कि इसके आसपास के शहरों में भी जिला प्रशासन के साथ पुलिस के आला अधिकारी अपनी तरफ से सुरक्षा और सख्ती में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। इसके लिए अपने लेवल पर वो तमाम संगठनों के साथ बैठक कर नए सिरे से रणनीति बनाने में जुट गए हैं।
अयोध्या वैसे भी कई बार अलर्ट रहता है, आतंकी अलर्ट्स मिलते हैं और इस बार संवेदनशीलता भी बढ़ी हुई है, खुफिया एजेंसियां भी सक्रिय की गई हैं, वो भी अलर्ट रखे हुए हैं।
बिल्कुल, अयोध्या में ये आप एकदम सही बताएं, हमारा जो इंटेलिजेंस मशीनरी है उसको हम लोगों ने भी एक्टिवेट कर रखा है। भारत सरकार के जो इंटेलिजेंस वो भी बहुत एक्टिव है और वो भी हमें समय समय पर गाइड करते रहते हैं। और सबसे बड़ी बात है जन सहभागिता। हम लोगों ने जगह जगह पे, मैंने भी कुछ मीटिंग अभी हाल में किया था और वहाँ पे भी किया जा रहा है, और लोगों को, स्थानीय लोगों का मदद से हम लोग इसको अच्छे ढंग से वहाँ पे शांति व्यवस्था रखने में कामयाब हुए।
आईबी की ये कवायद इस लिहाज से भी अहम है क्योंकि खुफिया एजेंसियों ने देश की राजधानी दिल्ली को लेकर भी एक अलर्ट जारी किया है, जिसमें बड़े आतंकी हमले का खतरा बताया गया है। अयोध्या के फैसले की घड़ी ज्यों-ज्यों नजदीक आती जा रही है और तमाम खुफिया इनपुट सीधा इशारा कर रहे हैं कि जरूरत High Alert रहने की है। Bureau report, ABP Ganga.
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है twitter.com/abpganga।